हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे KTM duke 125 के न्यू 2022 मॉडल के बारे में। और अभी जो आप देख रहे हैं ये ड्यूक 250 नहीं बल्कि ड्यूक 125 का ही न्यू मॉडल है, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में पहले से ही अवेलेबल है और अब आने वाले एक दो महीनों में KTM duke 125 का यही सेम न्यू मॉडल हमें इंडिया में भी देखने को मिलने वाला है। तो अगर आप भी न्यू ड्यूक 125 लेने की सोच रही हैं तो ये वीडियो आप पूरी देख लेना ताकि आप इस बाइक के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ड्यूक 125 अपने सेगमेंट में सबसे प्रीमियम लुक वाली बाइक है, लेकिन कंपनी ने काफ़ी टाइम से इसमें कोई अपडेट्स नहीं किए हैं। पर न्यू ड्यूक 125 की बात करें तो सबसे बड़ा चेंज इसकी लुक्स में होने वाला है। दोस्तों, न्यू ड्यूक 125 में अब स्प्लिट डिजाइन की एलईडी हेडलाइट मिलेगी, जैसे कि ड्यूक 250 में आती है। इसमें एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे और जो टेल लाइट है ये भी एलईडी में मिलेगी, पर टेल लाइट का जो डिजाइन है ये पहले के जैसा ही सेम रहेगा। दूसरा जो बड़ा अपडेट है वो इसके मीटर कंसोल में होगा। अब न्यू ड्यूक 125 में बिल्कुल न्यू डिजाइन का मीटर कंसोल मिलेगा, जैसा कि ड्यूक आरसी 125 में आता है। और इसके मीटर कंसोल में RPM meter, speedometer, service reminder, side stand cut off जैसे सभी मॉडर्न फीचर्स मिलेंगे। और साथ में turn by turn navigation system का फीचर भी इस बार न्यू ड्यूक 125 में मिलने वाला है। दोस्तों, इसके इंजन की बात करें तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा। इसमें पहले वाला ही 124.7 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled FI BS6 engine मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 14.5 पीएस की और टॉर्क जनरेट करता है 12 न्यूटन मीटर का। वहीं बात करें इसके टायर सेक्शन की तो दोस्तों फ्रंट में 110 बाई 70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर, रियर में 150 बाई 60 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर इसमें मिलेगा। और इस बाइक में डुअल डिस्क ब्रेक आता है। दोस्तों फ्रंट में 300 mm का डिस्क ब्रेक, रियर में 230 mm का डिस्क ब्रेक इसमें मिलेगा। और तीसरा जो अपडेट है वो इसके कलर ऑप्शन में होगा। अब दो नए कलर्स इसमें मिलने वाले हैं, सेरेमिक व्हाइट और सिल्वर मेटेलिक, ये दो नए कलर्स अब इसमें मिलेंगे। अगर प्राइस की बात करें तो न्यू ड्यूक 125 का एक्स शोरूम प्राइस चार से पाँच हजार रुपए ज्यादा होगा अभी वाली ड्यूक 125 से। तो दोस्तों ये थी सारी अपडेट्स न्यू ड्यूक 125 के बारे में। आपको कैसी लगी ये बाइक वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी साथ में दबा देना ताकि आपको बाइक्स के और कार के न्यू अपडेट्स मिलते रहें। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.